Hello everyone, welcome back to my channel let's learn everyone. मैं आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के Vocabulary Learning Lesson में मैं आपके साथ कुछ ऐसे वर्ड्स शेयर कर रही हूँ जिन्हें मैंने इंग्लिश न्यूज़पेपर से कलेक्ट किया है। ये सभी वर्ड्स मैंने ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 2021 के द हिंदू न्यूज़पेपर से कलेक्ट किए हैं। साथ ही सभी वर्ड्स के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के साथ उनका एग्जाम्पल भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। फर्स्ट वर्ड है लुक्रेटिव। लुक्रेटिव जो कि एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है लाभप्रद, लाभदायक, लाभकारी या धनदायक, मतलब जिससे हमें फाइनेंशियल प्रॉफिट होता है या हमें कोई लाभ होता है, मतलब कि हमें कोई प्रॉफिट होता है। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके profitable, remunerative, money making, fruitful, gainful, advantageous और बेनिफिशियल। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके अनप्रॉफिटेबल, प्रॉफिटलेस, फ्रूटलेस, अनअवेलिंग और अनरिवॉर्डिंग, मतलब लाभहीन, व्यर्थ या बेकार, जिससे कि हमें कोई भी प्रॉफिट नहीं होता या कोई भी लाभ नहीं होता, जो हमारे लिए बिल्कुल बेकार या व्यर्थ होती हैं। एग्जाम्पल है इसका, He makes a lucrative income by his well settled family business of diamonds. वह अच्छी तरह से बसे हुए अपने पारिवारिक हीरो के व्यवसाय से एक बहुत अच्छी यानी कि लाभदायक आय बनाता है या कमाता है। तो ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है लाभप्रद, लाभदायक, लाभकारी या धनदायक। नेक्स्ट वर्ड है कम्यूट। कम्यूट जो कि एक वर्ब है जिसका मतलब होता है कि किसी सज़ा को कम कर देना, किसी को दी गई सज़ा को कम कर देना या उसे घटा देना या परिवर्तित कर देना, मतलब कि बदल देना। यानी कि अगर किसी को जैसे फांसी की सज़ा दी गई है तो उसे बदल कर उम्र कैद की सज़ा कर देना या उसकी सज़ा को कम कर देना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके shorten, curtail, mitigate, reduce, alleviate, attenuate, modify और मॉलिफाई। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके increase, aggravate, intensify, amplify, redouble और एडवांस, मतलब बढ़ा देना या तीव्र कर देना, मतलब सज़ा को बढ़ा देना या उसे और ज़्यादा कठोर कर देना यानी कि तीव्र कर देना। एग्जाम्पल है इसका, His sentence was commuted from death to life imprisonment on the basis of his young age. मतलब कम उम्र के आधार पर उसकी सज़ा मौत की सज़ा से आजीवन कारावास कर दी गई। मतलब उसे मौत की सज़ा मिली थी लेकिन उसकी यंग एज को देखते हुए उसकी सज़ा को मौत की सज़ा से बदलकर या कम करके आजीवन कारावास की सज़ा कर दी गई, मतलब उम्र कैद की सज़ा कर दी गई। तो कम्यूट का मतलब होता है कि सज़ा को कम कर देना।
Next word is window. Window जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है खिड़की, जो कि हम सभी को पता है विंडो का मतलब खिड़की होता है जो हमारे घरों में होती हैं। लेकिन यहाँ पर विंडो का मतलब मैं बता रही हूँ आपको, जो होता है मौका, अवसर, संयोग या संभावना। तो विंडो का जो दूसरा मतलब होता है वो होता है मौका, अवसर, संयोग या संभावना, मतलब किसी चीज़ की अपॉर्चुनिटी। सिनोनिम वर्ड्स होते हैं इसके opportunity, chance, opening, time, occasion, throw, possibility, likelihood, potential या प्रोबेबिलिटी। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके डाउटफुलनेस, ड्यूबियसनेस, इम्पॉसिबिलिटी, इम्प्रोबेबिलिटी और अनलाइकलीहुड, मतलब संदिग्धता या असंभाव्यता। डाउटफुलनेस और ड्यूबियसनेस का मतलब होता है संदिग्धता, मतलब कि शक होना कि हमें अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, मतलब मौका ना होकर केवल एक संदिग्धता होती है या शक होता है। इम्पॉसिबिलिटी, इम्प्रोबेबिलिटी और अनलाइकलीहुड का मतलब होता है असंभाव्यता, मतलब कोई संभावना ही ना होना। एग्जाम्पल है इसका, I am busy this week but there might be a window on the weekend to meet you and have party. मैं इस सप्ताह व्यस्त हूँ लेकिन सप्ताहांत मतलब वीकेंड में आपसे मिलने और पार्टी करने के लिए एक अवसर हो सकता है, मतलब संभावना है कि वीकेंड में हम मिल सकते हैं या हमारे पास मौका हो सकता है कि हम मिलें और पार्टी करें। तो विंडो का मतलब होता है मौका, अवसर, संयोग या संभावना। नेक्स्ट वर्ड है एक्सेंचुएट। एक्सेंचुएट एक वर्ब है जिसका मतलब होता है महत्व डालना, सुस्पष्ट बनाना, जोर देना, बल देना, नज़र में लाना या ध्यान केंद्रित करना। मतलब किसी चीज़ को इतना ज़्यादा महत्व डालना किसी चीज़ के ऊपर कि सभी लोगों का उस पर ध्यान केंद्रित हो जाए या सभी लोग उस पर ध्यान देने लगें। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके highlight, underline, spotlight, focus, emphasize, stress, accent और अंडरस्कोर। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके downplay, hide, conceal, cover, mask, dismiss, evade और डॉज। डाउन प्ले का मतलब होता है कम करके बताना। एक्सेंचुएट का मतलब होता है कि जोर डालना या उस पर महत्व डालना जिससे कि वो सबकी नज़र में आए। और डाउन प्ले मतलब कम करके बताना, किसी के गुणों को कम करके बताना या किसी चीज़ के महत्व को बिल्कुल कम कर देना या ख़त्म कर देना। हाइड, कंसील, कवर और मास्क का मतलब होता है छिपाना। डिसमिस, इवेड और डॉज का मतलब होता है टाल जाना।
एग्जाम्पल है children sometimes suffer from low self confidence when their parents constantly accentuate their mistakes. मतलब बच्चे कभी कभी कम आत्मविश्वास से पीड़ित होते हैं जब उनके माता पिता लगातार उनकी गलतियों पर जोर देते हैं, मतलब कि उनकी गलतियों को सबके सामने लाते हैं या महत्व डालते हैं, यानी कि हर वक्त उनकी गलतियां बताते रहते हैं, तो वो लो सेल्फ कॉन्फिडेंस से पीड़ित हो जाते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ऑस्टेंसिबल। ऑस्टेंसिबल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है प्रकट, प्रत्यक्ष, दिखावटी, नज़र आने वाला या झूठा, काल्पनिक या ख्याली। मतलब कि जो केवल दिखाई देता है, वास्तव में वो होता नहीं है, केवल दिखाई देता है, यानी कि नज़र आता है केवल। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके apparent, seeming, supposed, outward, superficial, assumed, demonstrative और प्यूटेटिव। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके genuine, real, actual, honest, true, plausible, loyal और अनफीन्ड, मतलब वास्तविक, असली या सच्चा, जो केवल दिखावे का ना होकर असली होता है या सच्चा होता है। एग्जाम्पल है इसका their ostensible goal was to clean up government corruption but their real aim was to unseat the government. उनका दिखावटी लक्ष्य सरकारी भ्रष्टाचार को साफ करना था, लेकिन उनका जो असली उद्देश्य था वो सरकार को कुर्सी से हटाना था। अगला वर्ड है ब्लॉक, जिसकी स्पेलिंग होती है बी एल ओ सी, जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है गुट, समूह, संघ, दल, जोड़ी, गठबंधन या समझौता। मतलब कि बहुत सारे लोग मिल जाते हैं तो गुट बन जाता है या समूह बन जाता है, या बहुत सारे लोग मिलकर समझौता कर लेते हैं और एक ग्रुप बना लेते हैं या गठबंधन कर लेते हैं। सिनोनिम वर्ड्स होती हैं इसके union, team, group, unit, alliance, federation, syndicate और एक्सिस। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके individual, detachment, disunity, rivalry, opposition और कॉन्फ्लिक्ट। इंडिविजुअल का मतलब होता है व्यक्तिगत या अलग अलग, मतलब कि एक एक जो अलग अलग व्यक्ति होते हैं उनके लिए इंडिविजुअल वर्ड का यूज़ किया जाता है। डिटैचमेंट मतलब अलगाव, मतलब कि एक साथ ना होकर अलग अलग होना। डिसयूनिटी का भी सेम ही मतलब होता है अलगाव, और राइवलरी, अपोजिशन और कॉन्फ्लिक्ट का मतलब होता है विरोध या प्रतिद्वंदिता।
एग्जाम्पल है इसका, the five countries have formed a bloc to fight with terrorism and spread peace in the world. पांच देशों ने आतंकवाद से लड़ने और दुनिया में शांति फैलाने के लिए एक समूह बनाया है या गठबंधन बनाया है या आपस में समझौता किया है। नेक्स्ट वर्ड है रिप्यूडिएट। रिप्यूडिएट भी एक वर्ब है जिसका मतलब होता है अस्वीकार करना, मना करना, नामंजूर करना, इनकार करना या ठुकरा देना, मतलब कि किसी काम को करने से मना कर देना या किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने से मना कर देना, यानी कि उसे ठुकरा देना या अस्वीकार कर देना। मतलब किसी काम को करने या किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने से ठुकरा देना या मना कर देना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके reject, refuse, deny, abjure, recant, disapprove और अपोज। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके accept, approve, allow, own, grant, take और सैंक्शन। मतलब मंजूर करना या स्वीकृति देना, मतलब कि किसी चीज़ को या किसी काम को करने को मंजूर कर देना या उसे करने के लिए हाँ कर देना, मतलब कि स्वीकृति दे देना। एग्जाम्पल है इसका, she has repudiated policies associated with previous party leaders. उसने पिछली पार्टी के नेताओं के साथ जुड़ी नीतियों को ठुकरा दिया है। मतलब जो पिछली पार्टी के जो नेता थे उन्होंने जो भी पॉलिसीज़ बनाई थी उन सबको ठुकरा दिया है। तो रिप्यूडिएट का मतलब होता है अस्वीकार करना या नामंजूर करना। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने न्यूज़पेपर से लिए गए वर्ड्स को समझाने की पूरी कोशिश की है। साथ ही आपके लिए लास्ट में इन सभी वर्ड्स की वर्ड लिस्ट शेयर कर रही हूँ जिससे आपको रिवीजन करने में आसानी रहे। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें।